अच्छा निशांत जी, ये बताइए कि आपने हिंदी हिन्दी मीडियम से यूपीएससी क्रैक किया है और वो तेरहवीं रैंक हासिल की है निशांत जी ने। तो ये बताइए कि हिन्दी मीडियम के स्टूडेंट कि इतनी अच्छी रैंक पाना उनके लिए कैसे पॉसिबल है, क्या टिप्स है उनके लिए और कैसे आपके आपने ये बिल्कुल कैसे किया कि तेरहवीं रैंक हासिल कर ली हिन्दी मीडियम से?
पंकज जी, जब हम लोग तैयारी कर रहे थे, ये 2012, 13, 14 की बातें हैं, तो तब हमारे सामने कोई ऐसा बहुत बड़ा बेंचमार्क नहीं था। जैसे आज आप कह सकते हो भी निशांत जी आपकी थर्टीन रैंक आई हिन्दी मीडियम में। हमने सुना था एक नाम किरण कौशल का, जिनकी अपने ज़माने में थर्ड रैंक आई थी, बट उसके बाद बहुत पैटर्न बदल गया और बहुत सारे बदलाव परीक्षा में आ गए। दो ऑप्शनल की जगह एक ऑप्शनल रह गया, जीएस के चार पेपर हो गए, प्री में सी सेट आ गया, मतलब बहुत सारे एक ओवरहोलिंग हो गई एग्ज़ाम की। तो इस नए पैटर्न के बाद एक जो मेरी रैंक आई वो एक बड़ी चीज़ तो थी ही और मतलब एक बड़ा कीर्तिमान जैसा था। जहाँ तक ये बात है कि मैंने कैसे ये रैंक आई, तो मैं एक दो बात कहना चाहता हूँ आपसे कि एक तो मैं शुरू से हिन्दी मीडियम का स्टूडेंट रहा हूँ और यूपीएससी में आप हिन्दी मीडियम का ऑप्शन ले ही सकते हैं। हिंदी के आप तो किसी और इंडियन लैंग्वेज को भी ले सकते हैं अगर आप चाहें तो, तमिल लेना चाहते हैं तेलुगु। तो मैं हिंदी, मेरी हिंदी पे अच्छी पकड़ रही है हमेशा, तो मैं जो मेरे को जो कंटेंट लिखना है उसको मैं हिंदी में अच्छे से लिख सकता हूँ, ऐसा मुझे विश्वास है।
जी। जी।
तो मुझे कभी भी ये डाउट नहीं था अपने ऊपर कि अगर मैं हिंदी में आंसर लिखूंगा तो मुझे अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। तो मुझे ये पूरा एक तरह से आस्था थी अपने मीडियम के ऊपर और अपने ऊपर की, और विश्वास था पूरा कि अगर मैं अच्छा करूँगा तो मुझे अच्छा ही रैंक मिलेगी।
निशांत, जैसे आपने अभी बताया है कि आपने आपके जो जो विषय थे, तो आपकी जो ग्रेजुएशन में जो विषय था उसने आपको कैसे आईएएस में आपकी कैसे मदद करी?
मैडम वैसे तो बहुत ज़रूरी नहीं है ये चीज़ कि ग्रेजुएशन का विषय मदद करे हमेशा, क्योंकि आप तो अक्सर देखते हैं कि भाई इंजीनियरिंग करके लोग फिर सोशियोलॉजी या ज्योग्राफी या फिलोसफी या हिस्ट्री इस तरह के ऑप्शनल ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
पर मेरे क्योंकि ह्यूमैनिटीज़ की सब्जेक्ट्स थे, हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस, तो हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस हमेशा जीएस में काम आते ही आते हैं, और लैंग्वेज भी हमेशा काम आती है क्योंकि लैंग्वेज के कंपलसरी पेपर्स भी होते हैं, और फिर जो भी आप मीडियम लेते हैं उसमें आपको भाई मान लो आपको बहुत सारी नॉलेज है, पर मेरा ये मानना है यूपीएससी में बहुत बड़ा महत्व है इस चीज़ का कि आप कैसे उसको लिखते हो।
बिल्कुल। हाँ।
अच्छा निशांत, ये बताइए कि निबंध पत्र ऐसे राइटिंग की आपने तैयारी कैसे की, क्योंकि कैसे लिखा जाए निबंध ये काफ़ी एक बड़ा चुनौती होता है, तो इसके बारे में कुछ बताएं।
जी। ऐसे में एक्चुअली मेरे को थोड़ा शुरू से शौक था ऐसे लिखने का, और ऐसे में फॉर्चुनेटली मेरे सबसे ज़्यादा मार्क्स आए थे 160 उस समय, उस साल सबसे हाईएस्ट मार्क्स थे वो, और हिंदी में ही मैंने ऐसे लिखा था क्योंकि हिन्दी मीडियम में एग्ज़ाम दिया था। तो इसमें मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे लिखते हुए दो तीन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। एक तो जो आप टॉपिक चुने, जो भी, जैसे अब दो ऐसे लिखने होते हैं आपके पैटर्न में, एक हज़ार से बारह सौ शब्दों का एस्से होता है और दो एस्से आपको लिखने होते हैं। एक थोड़ा फिलोसॉफिकल टाइप का होता है और एक थोड़ा टेक्निकल टाइप का होता है। तो दोनों खंडों में एक एक एस्से आपको चुनना होता है। तो वो जो आप चुने तो ऐसा चुने जो आप, जिससे आप थोड़ा फैमिलियर हो, जिस टॉपिक से आपकी थोड़ी फैमिलियरिटी हो, जिससे आप थोड़ा नज़दीकी, जिसके ऊपर आपको थोड़ी नॉलेज हो, वो आप चुन लीजिए। उसके बाद जब आप ऐसे लिखना शुरू करें तो जो विचार हैं आपके, उनका जो प्रवाह है वो व्यवस्थित होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कुछ लिख दें फिर दूसरे में अचानक कुछ और ही लिख दें। तो उसका एक भले ही छोटी सी एक रूपरेखा बना लें शुरू में, पाँच मिनट लगाएं, दस मिनट लगाएं रूपरेखा बनाने में, क्योंकि आपके पास तीन घंटे में दो ऐसे लिखने हैं, पर्याप्त समय है आपके पास और शब्द भी बहुत ज़्यादा नहीं लिखने हैं। तो आप एक बार रूपरेखा बना लीजिए, रूपरेखा बना करके व्यवस्थित ढंग से लिखिए। उसके बाद अगर कोई आपको उस कंटेंट से संबंधित कोई कोटेशन, कोई किसी बड़े विद्वान का कोई वाक्य याद आता है या कोई कोटेशन, कोई आंकड़ा, कोई डेटा याद आता है, तो वो आप उसमें वहाँ कोट भी कर सकते हैं। पैराग्राफ में लिखें, छोटे-छोटे पैराग्राफ बनाएं, प्रवाह होना चाहिए, पढ़ने के बाद पढ़ने वाले को एक रुचि आनी चाहिए उसमें।
निशांत, तैयारी को लेकर ही मेरा एक और सवाल है कि आपका वैकल्पिक विषय क्या था और आपने इसकी कैसे तैयारी करी, और सबसे बड़ी बात कि क्या उसमें क्या आपने कौन सी अच्छी किताबें यूज़ करी जिससे आपकी तैयारी अच्छी हुई, और ओवरऑल आपकी पूरी जो स्टडी मटेरियल था वो क्या था?
जी। मैंने तैयारी की तो उसमें मेरा वैकल्पिक विषय मैंने लिया हिंदी साहित्य।
अच्छा।
अब हिंदी साहित्य चुनने का एक मेरा स्वाभाविक सा कारण था कि मैंने एमए और एमफिल भी उसी में किया हुआ था, तो इसलिए मेरी उस पर थोड़ी पकड़ भी थी और इसलिए मैंने उसको चुना।
हम्म, हम्म।
और उसमें मेरा एमए का सिलेबस, यूँ तो वैसे बीए का सिलेबस ज़्यादा रहता है यूपीएससी में, बट वो थोड़ा सा अपग्रेड होता है, यानी बीए और एमए के बीच का होता है, तो वो सारा उसमें हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और जो जो टेक्स्ट यूपीएससी के सिलेबस के हिसाब से थे उनको पढ़ लिया, तो उससे वो चीज़ तो हो गई।
हम्म। हम्म।
अब रही बात जीएस की, जीएस की, एसए की, इन चीज़ों की।
हम्म।
तो जीएस में मैंने क्या किया कि GS paper one two three four, one में हिस्ट्री और थोड़ा वो होता है कल्चर, टू में पॉलिटी और इकोनॉमी होता है, थ्री में ये होता है ज्योग्राफी एंड वो, तो फोर में एथिक्स होता है। तो मैंने इन चारों पेपरों के लिए जो ऑथेंटिक किताबें अवेलेबल है, प्रामाणिक पुस्तकें, जैसे कोई गवर्नमेंट पब्लिशर की हैं या किसी बहुत ही प्रतिष्ठित प्रकाशक की जो किताबें हैं, उन सबको हर चीज़ के लिए एक एक, जैसे मान लीजिए जीएस के बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, history, geography, polity, environment, culture, science tech, current affairs, economy, तो इन सब चीज़ों के लिए एक एक किताब और साथ में एक अच्छी मंथली मैगजीन जो यूपीएससी की तैयारी पर केंद्रित हो, और साथ में दो तीन अच्छी वेबसाइट्स जिन पर अच्छा कंटेंट और अच्छे क्वेश्चन पेपर आते रहते हैं यूपीएससी से जुड़ी हुई।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। केंद्रित हो। यूपीएससी की
और इसके अलावा पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर, कम से कम पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को आप अच्छे से देखिए, तभी आपको रियलाइज़ होगा कि क्या ट्रेंड चल रहा है और किस तरह के सवाल यूपीएससी हमसे पूछती है।
पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन।